हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करते हैं Shikshan sutra. Shikshan sutra ये ऐसी विधियाँ हैं जिनकी सहायता से पठन पाठन का कार्य आगे बढ़ता है। ये सभी सूत्र अनुभव पर आधारित हैं और इनका प्रयोग सूझबूझ के साथ करना होता है। ये सूत्र छात्रों की प्रवृत्ति और उनके मनोविज्ञान से जुड़े हुए हैं। प्रमुख Shikshan sutra निम्नलिखित हैं। ज्ञात से अज्ञात की ओर, सुगम से जटिल की ओर, सरल से जटिल की ओर, सुगम से कठिन की ओर, सरल से जटिल की ओर, स्थूल से सूक्ष्म की ओर, पूर्ण से अंश की ओर, अनिश्चित से निश्चित की ओर, प्रत्यक्ष से अप्रत्यक्ष की ओर, विशिष्ट से सामान्य की ओर, विश्लेषण से संश्लेषण की ओर, मनोवैज्ञानिकता से तर्कशीलता की ओर, आगमन विधि अनुभव से तर्क की ओर। अब हम एक एक को डिस्कस करते हैं। शिक्षण को प्रभावी बनाने के लिए प्रमुख Shikshan sutra निम्नलिखित हैं। आसान से जटिल की ओर। अध्यापक को विषय सामग्री को आसान और जटिल दो भागों में बांटकर आसान का सामग्री को पहले पढ़ाना चाहिए तथा जटिल सामग्री को बाद में। सामग्री को आसान व जटिल भागों में बांटने का कार्य शिष्यों के दृष्टिकोण से उनकी पृष्ठभूमि को ध्यान में रखकर किया जाना चाहिए। ऐसा करने से छात्रों की पाठ में रुचि बनी रहेगी। ज्ञात से अज्ञात की ओर अध्यापक को सबसे पहले छात्रों के भूतपूर्व ज्ञान का पता करना चाहिए और नया ज्ञान पूर्व ज्ञान के आधार पर बनाकर ही दिया जाना चाहिए। इसके दो लाभ हैं। एक तो यह है कि ज्ञात से अज्ञात की ओर शिफ्टिंग इतनी आसानी से होती है कि छात्रों को पता ही नहीं चल पाता कि कोई नया ज्ञान प्राप्त कर रहा है। दूसरा यह है कि पाठ उनके लिए आसान हो जाता है। दृश्य से अदृश्य की ओर जो कुछ बच्चा जो कुछ बच्चा देख चुका है, सहायक सामग्री को उसी आधार पर तैयार करके जो कुछ छात्र ने अब तक नहीं देखा उसकी जानकारी दी जाती है। कारण यह है कि बच्चा वर्तमान की दुनिया में रहता है, अतीत या भविष्य में नहीं। जब शिक्षक के अनुभव के साथ साथ छात्र का अनुभव भी जुड़ जाता है तो इससे पाठ जो है आसान हो जाता है। वो भविष्य से जुड़ी या अतीत से जुड़ी ही बातें छात्र को आसानी से बता देता है। ठोस मूर्त से भाव की ओर बच्चे का मानसिक विकास ठोस वस्तुओं के अनुभव से ही आरंभ होता है, इसलिए ठोस वस्तुओं का ज्ञान पहले दिया जाना चाहिए। इसलिए कक्षा में मॉडल या चित्र दिखाकर पाठ को विकसित किया जाता है। ठोस वस्तुओं की जानकारी के बाद बच्चे भावात्मक तथ्यों को भी सीख सकते हैं। विशिष्ट से सामान्य की ओर तथ्यों को स्पष्ट करने से पहले छात्रों के सामने विशिष्ट उदाहरण प्रस्तुत किए जाने चाहिए। फिर इन उदाहरणों के आधार पर उन्हें नियमों एवं सिद्धांतों का अध्ययन कराया जाना चाहिए। शिक्षण की प्रदर्शन विधि इसी सूत्र पर आधारित है।
इससे पाठ छात्रों के लिए आसान हो जाता है, क्योंकि छात्र प्रेक्षण एवं परीक्षण के द्वारा नियम एवं सिद्धांत स्वयं भी निकाल लेते हैं। नेक्स्ट है, पूर्ण से भाग की ओर। गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिक का मानना है कि हम किसी वस्तु को सबसे पहले पूरी की पूरी देखते हैं, फिर इसके विभिन्न अंगों का आकलन करते हैं। उदाहरण के लिए हाथी को देखकर पूरे हाथी की संकल्पना हमारे मस्तिष्क में पहले बनती है, फिर उसके पैरों, हाथों, सूंड की ओर हमारा ध्यान जाता है और पूर्ण की सहायता से भाग भी याद आता रहता है। कक्षा में अध्यापक को भी सर्वप्रथम पूरे पाठ का प्रारूप छात्रों के सामने प्रस्तुत करना चाहिए, फिर इसके एक एक भाग की व्याख्या करनी चाहिए। उदाहरण के लिए भाषा शिक्षण में पहले वाक्य बताना चाहिए, बाद में शब्द। अनिश्चित से निश्चित की ओर ज्ञान को निश्चितता प्रयोग द्वारा मिलती है, किंतु प्रयोग का आधार सैद्धांतिक ज्ञान ही होता है। इसलिए अध्यापक को पहले सैद्धांतिक ज्ञान देना चाहिए, बाद में प्रयोगात्मक ज्ञान। मनोवैज्ञानिक से तार्किक की ओर जब छात्रों की आयु, स्तर, रुचि, जिज्ञासा आदि को ध्यान में रखकर शिक्षण किया जाता है तो इसे मनोवैज्ञानिक शिक्षण कहते हैं। किंतु जब पाठ को विभिन्न इकाइयों में बांटकर क्रमबद्ध ढंग से छात्रों के सामने प्रस्तुत किया जाता है तो इसे तार्किक शिक्षण कहते हैं। मनोवैज्ञानिक शिक्षण छात्र केंद्रित तथा तार्किक शिक्षण पाठ केंद्रित होता है। शिक्षक छात्र से पाठ की ओर बढ़कर अपने शिक्षण में गहराई लाता है। अनुभव से विवेक की ओर अनुभव पर आधारित ज्ञान वह ज्ञान है जो छात्र प्रेक्षण द्वारा प्राप्त करता है। जैसे पानी के बर्फ में परिवर्तित होना का प्रेक्षण, पुरातत्वों की खुदाई से प्राप्त ऐतिहासिक ज्ञान आदि। समझ पर आधारित ज्ञान वह ज्ञान है जो तार्किक नियमों पर खदा खरा उतर सके। जैसे किसी पुरातत्व का युग जानने के लिए उसे वैज्ञानिक आधारों पर परखा जाए और निष्कर्ष का उस युग की अन्य वस्तुओं से मिलान किया जाए। इस प्रकार रेशनल ज्ञान में आस्था या विश्वास का कोई महत्व नहीं होता, नहीं दिया जाता। अध्यापक कक्षा में अपना शिक्षण प्रेक्षण से आरंभ करता है और चिंतन शक्ति का प्रयोग करके इसे तार्किक रूप देता है। विश्लेषण से संश्लेषण की ओर व्यवहार में भी तोड़ना आसान तथा जोड़ना कठिन होता है। किसी समस्या को तार्किक आधार पर भिन्न भिन्न खंडों में बांटकर एक एक खंड का अलग अलग अध्ययन करके समाधान तक पहुँचना विश्लेषण। संश्लेषण छोटे छोटे किसी भी समस्याओं को मतलब जोड़कर उसका समाधान करना। जैसे जो हमारा विश्लेषण है वो भूगोल, इतिहास, विज्ञान, गणित के लिए इम्पोर्टेंट है और जो संश्लेषण है जैसे निबंध लिखना, कहानी लिखना, प्रयोगशाला में प्रयोग करना। प्रकृतिवाद से आदर्शवाद की ओर प्रकृतिवाद में छात्रों को शिक्षा उनके शारीरिक एवं मानसिक विकास के अनुरूप स्वतंत्र वातावरण में दी जाती है, जबकि छात्रों को जीवन एवं समाज के आदर्श सिखाना आदर्शवाद है। अध्यापक अपना शिक्षण स्वतंत्र वाता में स्वतंत्र वातावरण में आरंभ करता है और छात्र को स्वयं विकसित होने का पर्याप्त अवसर प्रदान करता है।
बाद में वह उन आदर्शों की ओर आता है जिसे समाज के बहुमत ने स्वीकार कर लिया है। यदि यह आदर्श छात्र की व्यक्तिगत सोच से मेल नहीं खाते तो छात्र को प्रतिबंध की उपयोगिता के माध्यम से इन आदर्शों को मानना सिखाया जाता है। शिक्षण से स्वाध्याय की ओर। अच्छा शिक्षक वही है जो कक्षा में शिक्षण कम से कम करे और छात्रों को स्व अध्ययन के लिए अधिक से अधिक प्रेरित एवं प्रशिक्षित करे, क्योंकि स्कूल या कॉलेज छोड़ने के बाद छात्र जीवन भर स्व अध्ययन के सहारे ही आगे बढ़ सकता है। इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए शिक्षक शिक्षण के दौरान ही छात्रों को गाइड करता है और विभिन्न संदर्भ पुस्तकों का सार उनके सामने प्रस्तुत करता है। Thanks for watching. Channel को लाइक, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।